नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूज लॉन्चर पर। मैं हूं Ashok Wankhede, लेकर आया हूं आपका अपना कार्यक्रम द डायरेक्ट हिट। महाराष्ट्र के विधानसभा के फॉर्म भरने की तारीख शुरू हो गई है। महाराष्ट्र में विधानसभा में कई जगह फॉर्म भरे जा रहे थे, लेकिन महायुति और महाविकास आघाड़ी दोनों तरफ से सीट शेयरिंग का मामला फंसा पड़ा है। महाविकास आघाड़ी ने तो बाय एंड लार्ज फाइनल हो गया है। 103 पे कांग्रेस, चौरानवे पे, 94 पे शिवसेना, 84 पे एनसीपी राष्ट्रवादी sharad pawar की, और 7 सीटें जो है उसमें से 2 समाजवादी को, 2 लेफ्ट को, बाकी 3, अ, काम किसान एंड पीजेंट पार्टी और या फिर कोई इंडिपेंडेंट को, और बाकी कई छोटी मोटी पार्टियों को अलग अलग कैसे एडजस्ट करेंगे उसके लिए वर्कआउट चल रहा है। शिवसेना ने अपनी eknath shinde की अपनी एक लिस्ट जारी हो गई, अजित पवार की एक लिस्ट जारी हो गई, भाजपा की एक लिस्ट जारी हो गई, उधर sharad pawar की भी एक लिस्ट जारी हो गई। अब आज एक हाई प्रोफाइल मीटिंग दिल्ली में हुई और डायरेक्ट हिट में मैं यही कहने जा रहा हूं कि मुझे महायुति खासकर बीजेपी ज़्यादा हिट होते हुए दिखाई देती है, क्योंकि eknath shinde, अजित पवार और बीजेपी साथ मिलके महायुति के नाम से लड़ रहे हैं, जिसे हम एनडीए गठबंधन कहते हैं। इस एनडीए गठबंधन में बार-बार सीट शेयरिंग से भी ज़्यादा बार-बार amit shah को ये बताना पड़ रहा है कि अरे आपस में मत लड़ो, एक दूसरे के जो वि-, विरोधी लोग हैं या बंडखोर जो है, जिसको रेबल कैंडिडेट कहते हैं, उनको कंट्रोल करो, एक दूसरे के रेबल कैंडिडेट को अपने यहाँ पनाह मत दो या उस्काओ मत। मुझे समझ में नहीं आता है, महायुति यदि 2.5 साल तक सरकार में रही, इकट्ठा दोनों उप मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री पूरे प्रदेश का दौरा करते थे, हर जगह तीन साथ में आते थे। अब ऐसे में क्या हो गया, इन तीनों में ऐसा क्या बिगाड़ हो गया कि एक दूसरे के ही विरोधी, एक दूसरे के ही विद्रोहियों को अपने यहाँ जगह दी, दी जा रही है। और जब भाजपा कहती है कि आप जितने भी विद्रोही हैं इनको रोको कैसा भी करके, क्या भाजपा अपने विद्रोहियों को रोक रही है क्या? भाजपा दूसरे को नसीहत दे रही है, लेकिन आज महाराष्ट्र में जो चित्र है उसमें ऐसा लगता है कि बीजेपी से लोग क्यों भाग रहे हैं। विद्रोही जहां जिनको जगह नहीं मिली तुरंत बीजेपी छोड़ के मानो कोई डर सा नहीं रह गया, या उन्हें यह दिख रहा है कि अब भाजपा सत्ता में नहीं आ रही है। यदि मैं उदाहरण के तौर पे देखूं कि आज ही जो लिस्ट सूची जारी की है sharad pawar के पार्टी ने, sharad pawar के पार्टी ने सूची जारी करने के बाद शायद ही कहीं विद्रोह का नाम आया। करीब करीब 45 सीटों पे उन्होंने नाम आज अनाउंस किए और 45 सीटों के बाद अनाउंस करने के बाद भी एक भी जगह से कोई विद्रोह की चिंगारी भी नहीं आई। लेकिन उन्होंने क्या किया, तीन भाजपा के कद्दावर नेता को अपने पॉकेट में रख लिया, खासकर हर्षवर्धन पाटिल इंदापुर। इनको हर्षवर्धन पाटिल बीजेपी छोड़ के आए। ये वही हर्षवर्धन पाटिल थे जो पहले बीजेपी में इसलिए गए थे कि ईडी सीबीआई की तकलीफ ना हो और शांति से नींद आ जाए। उन्होंने पब्लिकली कहा था कि मैं आजकल आराम से सोता हूं क्योंकि मैं बीजेपी में हूं। ये बीजेपी छोड़ के, क्योंकि उनको लगा कि नींद तो अच्छी आ जाएगी लेकिन सुबह उठ के देखेंगे तो हमारा राजनीतिक भविष्य नहीं दिखाई देता, वो देखने के लिए वो sharad pawar की तुतारी पकड़ बैठे और इंदापुर से आज उनका नाम घोषित हुआ। दूसरे संदीप नाइक, नई बॉम्बे में, जो न्यू बॉम्बे है, नवी मुंबई जिसको कहते हैं, वहां पर गणेश नाइक एक ताकत है। गणेश नाइक शिवसेना से एनसीपी और एनसीपी से फिर sharad pawar से फिर भाजपा में चले गए और पूरे न्यू बॉम्बे में, मुंबई में उनकी एक, एक पूरी पकड़ है। उनको बीजेपी ने तो टिकट दे दिया, वो चाहते थे उनके बेटे को भी टिकट मिले, लेकिन बेटा संदीप नाइक, इसको जब बीजेपी ने टिकट देने से मना किया और वो जिस चुनाव क्षेत्र से लड़ना चाहता था बेलापुर से, वहां म्हात्रे का नामांकन किया। उसके बाद संदीप नाइक ने तुरंत बीजेपी से त्याग करके sharad pawar का हाथ पकड़ा, पुराने संबंधों की बात कही और sharad pawar को भी घर में रेडीमेड एक ताकतवर उम्मीदवार मिला तो उन्होंने तुरंत बेलापुर से उसको घोषित कर दिया। अब गणेश नाइक बीजेपी के उम्मीदवार अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी से चुनाव लड़ेंगे और अपने बेटे को जो महायुति यानी इंडिया गठबंधन में है उसको भी चुनाव जितवाएंगे। उसके बाद कागल, कोल्हापुर की एक कॉन्स्टिट्यूंसी, वहां पे एक बीजेपी के ताकतवर नेता समरजीत घाटगे, और ये एक ना, ए, ए, देवेंद्र फडणवीस के ब्लू व्हाइट बॉय कहा, कहा जाते थे, बहुत नज़दीकी थे। लेकिन उसी कागल में जो वर्तमान में विधायक है हसन मुशरिफ, जिनके ऊपर ईडी सीबीआई की लगातार रेड हो रही थी, भ्रष्टाचार के मामले उजागर हो रहे थे, और जब उन्हें लगा कि वो अरेस्ट हो जाएंगे, वो अजित पवार के साथ बीजेपी के टेकू बन के एनडीए में चले गए और वहां जिन्हें जेल जाने का डर था वो कैबिनेट मंत्री बन गए। तो अब समरजीत घाटगे को ये बात समझ में आ गई कि अब कागल ये सीट जो है वो अजित पवार के कोटे में जाएगी, तो हम क्या करेंगे।
उनकी ये जो मनस्थिति थी वो sharad pawar ने झाप ली और sharad pawar ने उनको अपने पार्टी में खींच लिया। अब sharad pawar जी ने समरजीत घाटगे को कागल से उम्मीदवार बनाया। ये तीन बड़े नेता बीजेपी के हाथ से निकल गए और amit shah जी बाकी लोगों को कहते हैं कि विद्रोह मत होने दो, विद्रोह का कंट्रोल करो। समीर भुजबल एक बड़ा नाम, सांसद रह चुके हैं, छगन भुजबल के भतीजे हैं, कई दिनों से वो मनमाड़ में लगातार मेहनत कर रहे थे, लेकिन मनमाड़ में eknath shinde के सुहास कांदे जो वर्तमान एमएलए है वो eknath shinde के साथ है। eknath shinde उनको टिकट मना नहीं कर पाए। eknath shinde ने जैसा ही उन्हें सुहास कांदे को वहां से अनाउंस कर दिया अपनी सूची में, तुरंत समीर भुजबल ने अजित पवार को चिट्ठी लिखकर मुंबई प्रदेश राष्ट्रवादी कांग्रेस के अध्यक्ष पद को त्याग दिया और कहा अपने पत्र में कि नांदगांव मनमाड़ के जनता बहुत त्रस्त है वर्तमान विधायक से, एक दहशत में जी रही है। बार बार आपको उन लोगों ने गुहार लगाई, उसके बाद भी आपने उनको ध्यान नहीं दिया। वो मेरा क्षेत्र है, मैं मेरे लोगों के ऊपर हो रहे दहशत में जो जी रहे हैं उनको अकेले नहीं छोड़ सकता, इसलिए मैं इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ रहा हूं। अजित पवार देखते रह गए। मावल एक तहसील है जहां सुनील शेळके वर्तमान सिटिंग एमएलए हैं, उनके खिलाफ भयानक विद्रोह है। जब सुनील शेळके का टिकट रिपीट हुआ, उसके बाद बापू साहेब भाकड़े, एक जो दूसरे कद्दावर नेता है अजित पवार के गुट के, उन्होंने 800 लोगों के साथ पार्टी छोड़ दी और वो अब इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ रहे हैं। कई ऐसी जगह पे खबरें आ रही है कि जहां आपको समझ में नहीं आता कि आपस में एक दूसरे को कैसा काट रहे हैं। अजय चौधरी ये शिवड़ी के वर्तमान के विधायक हैं, लेकिन ये उद्धव के साथ बने रहे। मैं बताता हूँ डिफरेंस कैसा होता है। जब उद्धव के साथ बने रहे, उसके बाद वहां पे सुधीर सावड़ी, जो वहां पर जो लालबाग का राजा, जो गणपति बहुत ज़्यादा फेमस है मुंबई का, उसके कार्यकारिणी में भी है और वो भी शिवड़ी पे बहुत मेहनत कर रहे थे। उद्धव ठाकरे ने जब पहली सूची जारी की तो शिवड़ी को होल्ड रखा, वो भी कंफ्यूजन में थे अजय चौधरी या सुधीर सावड़ी साळवी। तब उन्होंने कहा कि जब सारे लोग मुझे छोड़ के चले जा रहे थे, अजय चौधरी ने मेरा साथ दिया। मुझे लगता है कि अजय चौधरी ने जिस हिसाब से ऑनेस्टी निभाई है, साथ दिया है, मुझे उनके साथ न्याय करना होगा, मुझे उन्हें टिकट रिपीट करना होगा। सुधीर सावड़ी ने कहा कि साहब आपने बहुत अच्छा डिसीजन लिया, मैं पूरा प्रयास करूंगा कि अजय चौधरी को जितवा के लाऊं।
वहाँ ऐसा हुआ लेकिन विद्रोह नहीं हुआ। लेकिन नरहरी झरवड़ वर्तमान में उपाध्यक्ष है विधानसभा के और वो अजित पवार के साथ हैं। उन्हें डिंडोरी विधानसभा से जब अजित पवार ने उनका नाम अनाउंस कर दिया तो वहाँ eknath shinde गुट के धनराज महाले जो पूर्व विधायक थे उस क्षेत्र के, उन्होंने खुलेआम विद्रोह करते हुए इंडिपेंडेंट लड़ने का तय कर लिया। ये महायुति में या इंडिया, एनडीए गठबंधन में जो लगातार एक दूसरे के खिलाफ उम्मीदवार खड़े हो रहे हैं वो कुछ नहीं। ऐसे ही कल्याण में गायकवाड़ करके एक विधायक थे जो अभी जेल में हैं, उन्होंने थाने में घुस के फायरिंग किया था eknath shinde के लोगों के ऊपर, और उन्होंने कहा था कि eknath shinde पैसे खाते हैं, विधायकों से भी पैसे, बहुत सारे आरोप लगाए थे। उसके बाद पुलिस कार्रवाई हुई, उनको जेल में जाना पड़ा। तो बीजेपी ने उनके पत्नी को टिकट दिया, जहाँ eknath shinde गुट के लोगों ने प्रस्ताव पारित किया कि हम गायकवाड़ का काम नहीं करेंगे। बुल्ढाना में eknath shinde ने संजय गायकवाड़ को टिकट दिया विधायक का, लेकिन वहीं पे प्रेमलता सोनवणे करके एक दबंग महिला थी जो बहुत पढ़ी लिखी है और शराबबंदी को लेके पूरे महाराष्ट्र में उसने एक समा बांध दिया था। वो कह रही थी कि बुल्ढाना जिला जो है ये छत्रपति शिवाजी महाराज की माता जीजाबाई का जन्मस्थान है, ये जिला जन्मभूमि है, वहां महिलाओं को प्राधान्य देना चाहिए। अब ऐसे में उसने पार्टी से इस्तीफा देके इंडिपेंडेंट लड़ने की घोषणा की। eknath shinde की सीट तकलीफ में, eknath shinde अपने विद्रोही को नहीं रोक पाए। अब वहां पर बुल्ढाना में मोताड़ा और बुल्ढाना ये दो तहसील आती हैं इस विधानसभा क्षेत्र में। अब मोताड़ा जो है वहां प्रेमलता का मायका भी है और ससुराल भी है और उसका कार्यक्षेत्र भी है। संजय गायकवाड़ की सीट बहुत तकलीफ में है। दूसरी और एक मैं उदाहरण देता हूं, महाराष्ट्र से हटके मैं थोड़ा झारखंड ले जाता हूं एक मिनट के लिए आपको। झारखंड में सराय काले, सरायकेला एक कॉन्स्टिट्यूंसी है, वहां गणेश महाली और वास्को बेमरा ये दोनों बीजेपी के कद्दावर नेता आपस में लगातार लड़ रहे थे क्योंकि कौन चुनाव लड़ेगा इसको लेके। लेकिन पता नहीं क्या हो गया, हेमंत विश्व शर्मा आने के बाद दोन, दोनों बीजेपी से इतने मायूस हो गए कि दोनों एक साथ जेएमएम में चले गए। इस कंडीशन पे हम दोनों में से किसी को भी चुनाव लड़वाओगे तो दूसरा उसका काम करेगा। फिर समीर महतो सिटिंग विधायक है जेएमएम के, उसके खिलाफ कुणाल सारंगी, ये बीजेपी का एक कद्दावर नेता, टिकट के लिए स्ट्रगल कर रहा था, लेकिन उसको समझ में आ जाए आ गया कि भाजपा में लगातार मेहनत करने वाले और भाजपा के लिए विचारधारा के लिए खपने वाले लोगों का कोई मोल नहीं। उन्होंने भी इस्तीफा दे के जेएमएम ज्वाइन कर ली और इस कंडीशन पे कि मुझे टिकट नहीं चाहिए, मुझे इस कॉन्स्टिट्यूंसी में किसी भी हालत में भाजपा को अपनी जगह दिखानी है। तो इतने जो मैंने विद्रोह आपको बताए हैं, ये कुल मिलाकर ये वो है कि महायुति या इंडिया एनडीए गठबंधन में जितने राजनीतिक दल है, वहां जब जब चुनाव ये सूची बाहर आती है, वहां विद्रोह होके वो इंडिया गठबंधन की तरफ भाग रहे हैं। कुछ लोग अनकंडीशनल भाग रहे हैं। और amit shah जी eknath shinde और अजित पवार को कह रहे हैं, विद्रोह मत होने देना, किसी भी हालत में विद्रोह को कंट्रोल करना, क्योंकि हमको सरकार बनानी है। लेकिन विद्रोह से तो मात्र eknath shinde और अजित पवार ही हिट नहीं हो रहे, सबसे ज्यादा भाजपा हिट हो रही है, क्योंकि महाराष्ट्र में भाजपा में बाहर के लोग बहुत ज्यादा है और ओरिजिनल भाजपा अपने आप को असहाय और एक कोने में पा रही है। आज डायरेक्ट हिट में इतना ही। कल फिर आता हूं किसी विषय के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। देखते रहिएगा न्यूज़ लॉन्चर।